कि अधिया है कि अधिया है कि अधिया है कि हलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई चैनल आज मैं बेसन गुड का लड़ू बनाने जा रहे हैं जिसके लिए मैंने लिया है बेसन गुड़ घी काजू और पिस्ता बदाम गुड़ को आपको पहले ही या तो आप चूड़ ले या तो आप काट ले या तो कद्दुकस कर ले ताकि गुड़ आसानी से मिल्ट हो जाए ताहिए अब शुरू करते हैं बनाना बेसन का बेसन गुड़ का लड़ू तो अब कडाई गरम हो चुक आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको बेसन जो है सीम फेट पर ही फ्राइब करना है तो इस तरीके से आज पर ही फ्राइब भूजना है इस बात का ध्यान रखें आप लोग सिमाच पर ही भूज़ना है यह देखिए बहुत अच्छी तरिके से बेशन का कलर चेंज हो चुक है रंग चेंज हो चुक है और धीरे-धीरे हलका सा घी भी छोड़ने लगा है तो एकड़ में ही फ्राइब करना है फोड़ा टाइम लगेगा पर सिमाच में करना है आप लोग यह देखिए बेशन घी छोड़ने लगा है तो और थोड़ी दिर हम फ्राइब करेंगे थोड़ा और घी छोड़ने बेशन उसके बाद हम घुर मिलाएंगे बेशन में हीट जहा है गैस का सिमी रखना है आप लोगों आप जी तो अब मैं मिलाँगे ड्राइफ रूट्स जो की मैंने पूरे इच्छी तरीके से चौप कर लिया था अब ड्राइफ रूट्स को मिलाऊंगे अच्छी तरीके से जी तो अब मैं गुड मिलाने जा रहे हूं गुड़ आप अपने हिसाब से मिलाइए आपको कितना मिठा चाहिए हिसाब से आप लूंग गुड़ मिलाइए यह देखिए गुड़ अच्छी तरीके से दल चुका है तो अब मैं गैस बंद कर रहे हूं पर अभी हमें चलाते रहना है क्योंकि हमारा बरतंग गरम है तो थोड़ी देर हम चलाते रहेंगे और अब मैंने एक प्लेट लेके इसमें इस तरीके से घी को ग्रिस कर लिया है और यह इस तरीके से मैं खाली कर रहे हूं उसके बाद देखिए मैं कुछ इस तरीके से जल्दी जल्दी लड्डू बना दोंगी बखाइस करने के चलाक हम लड्डू बनके तयार हो चुकह है तो बस मैं गर्निष करने के लिए इस तरीके से काजू रख रहे हूं पाबज के साथ DA यह आप लूंग देख सकते हैं हमारा गुड बेशन का लड़ू बनके तयार हो चुका है थैंक यू फो वाचिंग डू लाइक कॉमेंट सेयर और सब्सक्राइब